CBSE worldz में आपका स्वागत है। तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं class 11 physics का फोर्थ चैप्टर, जिसका नाम है motion in a plane. इससे पहले के चैप्टर्स की वीडियो अपलोड हो चुकी हैं, अगर आपको देखना है तो प्लेलिस्ट विजिट करके देख सकते हो। चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इसमें पहला टॉपिक हमारा इंट्रोडक्शन का है। तो लास्ट चैप्टर के अंदर हमने कुछ कॉन्सेप्ट डेवलप किए थे, पोजीशन, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन से related, that are needed to describe the motion. यानी मोशन को डिस्क्राइब करना हो, मोशन के बारे में बताना हो तो आप कैसे बताओगे? ये बताओगे कि ऑब्जेक्ट की पोजीशन कहाँ कहाँ थी, कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, किस वेलोसिटी से मोशन हुआ, उस पूरे मोशन के टाइम एक्सेलरेशन कितना हुआ। यही सारी चीज़ें तो हैं जिसके ज़रिए आप मोशन को डिस्क्राइब करते हो। तो हमने यही सारी चीज़ें पिछले चैप्टर में सीखी थी, लेकिन वो लिमिटेड थी, यानी वो सिर्फ स्ट्रेट लाइन के लिए थी। वन डायमेंशन मोशन के लिए हमने ये सारी चीज़ें सीखी थी, जिसे हम रेक्टिलीनियर मोशन भी कहते हैं। तो वहाँ पर हमने ये देखा था कि जो डायरेक्शनल एस्पेक्ट है इन क्वांटिटीज़ का, जैसे डिस्प्लेसमेंट हो गया, वेलोसिटी हो गया, एक्सेलरेशन हो गया, इनके पास अपना डायरेक्शन होता है। तो इनके जब डायरेक्शन की बात आई तो क्योंकि वन डायमेंशन में दो ही तरीके के डायरेक्शन पॉसिबल होते हैं, जैसे मान लो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट का मोशन हो रहा है तो या तो वो आगे जा सकता है या वो पीछे जा सकता है। अगर वर्टिकल डायरेक्शन में मोशन हो रहा है तो या तो ऊपर जा सकता है या नीचे जा सकता है, दो ही डायरेक्शन पॉसिबल हैं। तो उसके लिए हमने क्या किया था कि डायरेक्शन के लिए हमने साइन का यूज़ कर लिया था, प्लस माइनस साइन, कि अगर फॉरवर्ड को हम प्लस मान लेते हैं तो बैकवर्ड हमारा निगेटिव हो जाएगा, अपवर्ड अगर पॉजिटिव है तो डाउनवर्ड निगेटिव हो जाएगा, क्योंकि वन डायमेंशन में दो ही डायरेक्शन पॉसिबल है। लेकिन अगर ऑब्जेक्ट के मोशन को हमको डिस्क्राइब करना है टू डायमेंशन में, जिसे हम प्लेन कहते हैं, यानी एक प्लेन के अंदर अगर किसी ऑब्जेक्ट का मोशन हो रहा है। अब मैं आपसे पूछूं प्लेन क्या होता है, तो आप कहोगे एक फ्लैट सी सरफेस, यानी किसी सरफेस है तो हम कह देंगे ये प्लेन है। लेकिन प्रॉपरली अगर इसे डिफाइन करना हो कि एग्जैक्टली प्लेन क्या है तो हम कैसे डिस्क्राइब करेंगे? कोई भी सरफेस है, कोई भी सरफेस आपने ले लिया, अगर वो सरफेस प्लेन है तो उसमें होगा ये कि उस सरफेस पे कहीं पर भी दो पॉइंट आप ले लो, जैसे मान लो एक पॉइंट हमने यहाँ ले लिया, एक यहाँ पॉइंट ले लिया, इन दोनों पॉइंट को जब आप कनेक्ट करोगे तो ये जो पूरी स्ट्रेट लाइन हमारी आई, कैसे कनेक्ट करना है? स्ट्रेट लाइन से। तो कोई भी हमारे पास सरफेस है उस पर हमने कहीं पर भी दो पॉइंट मार्क कर दिया, उन दोनों पॉइंट को अगर हम स्ट्रेट लाइन से कनेक्ट करें तो वो पूरी की पूरी लाइन उस सरफेस पे होनी चाहिए। अगर ऐसा है तो वो सरफेस हमारी प्लेन कहलाएगी, और प्लेन सरफेस के अंदर जो मोशन होता है उसी को हम टू डायमेंशनल मोशन कहते हैं। ठीक है, तो अगर मोशन को डिस्क्राइब करना हो 2D में यानी प्लेन में, और थ्री डायमेंशंस जिसे हम स्पेस कहते हैं, तो थ्री डायमेंशन क्या है इसे भी समझ लेते हैं। थ्री डायमेंशन की कंडीशन ये है कि यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि जो दो पॉइंट आप सरफेस पे लो उसको जब स्ट्रेट लाइन से कनेक्ट करें तो वो सरफेस पे ही आए। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक स्फीयर बना दिया, ठीक है। अब 2D में तो यानी आप स्क्रीन में तो इसी तरह बनाया जा सकता है, लेकिन मान लो फील करो कि ये स्फीयर है। जैसे आपने मान लो बॉल ले लिया, बॉल से भी एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। एक बॉल आपने ले लिया, उसके एक तरफ आपने यहाँ पॉइंट लगा दिया, दूसरी तरफ यहाँ पॉइंट लगा दिया। अब इन दोनों पॉइंट को जब आप कनेक्ट करोगे स्ट्रेट लाइन से तो वो इस स्फीयर के अंदर से पास होते हुए जाएगी। यानी आपने बॉल लिया, दोनों साइड आपने पॉइंट लगा लिया, अब उन दोनों पॉइंट को कनेक्ट कराओगे, कर्व से तो कनेक्ट हो जाएगी, बाहर बाहर सरफेस पर आपने बना दिया, लेकिन स्ट्रेट लाइन से जब बनाएंगे तो स्ट्रेट लाइन उस स्फीयर को पार करते हुए जाएगी, बिल्कुल बीच से जाएगी। तो हम कह सकते हैं जो स्फीयर है हमारा वो 2D नहीं है। तो जब मोशन को हमको डिस्क्राइब करना होता है टू डायमेंशन में, यानी एक प्लेन के अंदर मोशन हो रहा है, किसी सरफेस पे मोशन हो रहा है, या फिर किसी स्पेस के अंदर थ्री डायमेंशन के अंदर मोशन हो रहा है, तो वहां पर तो बहुत सारे डायरेक्शन पॉसिबल होते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप यहां पर खड़े हो, कोई मैदान है, वहां पर खड़े हो, अब कुत्ते ने आपको दौड़ा लिया, तो आप किसी भी डायरेक्शन में भाग सकते हो, बस कुत्ते की तरफ ना भागना। यानी आप ऐसे सीधा जा सकते हो, इधर भाग सकते हो, इधर भाग सकते हो, यानी इस पूरे 360 डिग्री के अंदर कहीं पर भी भाग सकते हो। इनफाइनाइट नंबर ऑफ डायरेक्शन आपके पास होते हैं। तो यहाँ पर जब डायरेक्शन हमको शो करना होता है कि किस डायरेक्शन में मोशन हुआ, तो सिंपल प्लस माइनस से तो हम दिखाई नहीं सकते, क्योंकि प्लस माइनस तो तभी यूज़ करेंगे जब हमारे पास दो ही डायरेक्शन हो। यहाँ पर तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ डायरेक्शंस है। तो जैसे आप मैदान के अंदर हो और आपको कुत्ते ने दौड़ा लिया, तो कहीं पर भी भाग सकते हो, किसी भी डायरेक्शन में भाग सकते हो। तो उस पूरे मैदान के अंदर जहां पर भी आप मोशन करोगे वो प्लेन के अंदर कहलाएगा, टू डायमेंशन मोशन कहलाएगा, क्योंकि रहोगे तो उसी सरफेस पे ना। लेकिन अगर आपके पास सुपरमैन जैसी पावर आ गई तो आप उड़ भी सकते हो। तो उस केस में आपका मान लो उड़ गए आप और आगे भी बढ़े, तो उस केस में आपका थ्री डायमेंशन मोशन कहलाएगा, यानी स्पेस में आपका मोशन हो रहा है। तो ऐसे मोशन को हम कैसे डिस्क्राइब करेंगे? We need to use vector to describe the above mention physical quantities. तो ऐसी क्वांटिटीज जिनके पास मैग्नीट्यूड है और उसके साथ साथ डायरेक्शन भी है। जैसे हम वेलोसिटी की बात कर लें, आपने कह दिया 3 मीटर पर सेकेंड, तो ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं है, इनकम्प्लीट है। आपको बताना पड़ेगा किस डायरेक्शन में मोशन हो रहा है, तब पूरी बात पता चलेगी। आपने कह दिया 3 मीटर पर सेकेंड नॉर्थ, तो अब इसे एक डायरेक्शन मिल गया। तो ऐसी क्वांटिटीज जिनके पास मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी है, और वो प्लेन के अंदर या स्पेस के अंदर मोशन कर रहे हैं, जहां पर बहुत सारे डायरेक्शंस पॉसिबल हैं, वहां पर हम वेक्टर का यूज़ करते हैं। अब वेक्टर क्या होता है, उसमें किस तरह से यूज़ करते हैं, वो अभी आगे आएगा, लेकिन अभी के लिए बस इतना याद रखना है कि जहां बहुत सारे डायरेक्शंस हैं वहां पर वेक्टर ज़रूरी हो जाता है। वन डायमेंशन में भी हम वेक्टर का यूज़ करते हैं, लेकिन उसके बिना भी काम चल जाता है। अभी आगे हम देखेंगे किस तरह से 1D में भी यूज़ कर सकते हैं। 1D में तो आपको इसलिए नहीं पढ़ाया गया क्योंकि वहाँ ज़रूरत नहीं थी, लेकिन यूज़ वहाँ पर भी होता है, बिना वेक्टर के भी हमारा काम चल जाता है, इसीलिए हमने वेक्टर उस टाइम नहीं पढ़ा। लेकिन जैसे ही हम 1D से 2D में आए या 3D में आए तो बिना वेक्टर के आपकी कहानी आगे नहीं बढ़ सकती, इसीलिए हम वेक्टर को पहले सीख रहे हैं।
इसीलिए इस बात की सबसे पहली ज़रूरत होती है कि हम वेक्टर की भाषा को समझें कि क्या है वेक्टर, कैसे यूज़ होता है, what is vector, किस तरह से हम ऐड, सब्सट्रैक्ट और मल्टीप्लाई करते हैं वेक्टर्स को, क्या रिजल्ट हमको मिलेगा जब हम वेक्टर को मल्टीप्लाई करें किसी रियल नंबर से। ये सारे सवाल हैं जिनके जवाब हम इस चैप्टर में देखेंगे। We shall learn this to enable us to use vector for defining velocity and acceleration in plane. तो अगर हमको प्लेन के अंदर वेलोसिटी या एक्सेलरेशन बताना या और भी सारी चीज़ें, यानी और भी क्वांटिटीज जिनके पास अपना मैग्नीट्यूड के साथ डायरेक्शन होता है, उसको डिस्क्राइब करने के लिए, उसको डिफाइन करने के लिए हमें वेक्टर सीखना पड़ेगा। तो एक बार जब वेक्टर हम सीख जाएंगे तब हम डिस्कस करेंगे motion of object in plane में, किस तरह से मोशन होता है एक ऑब्जेक्ट का प्लेन में। तो यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हमको नहीं पढ़ना, सिंपल केस लेंगे मोशन का प्लेन में भी। तो यहाँ पर जो मोशन हम डिस्कस करेंगे वो कैसा होगा, कांस्टेंट एक्सेलरेशन का, और डिटेल में हम पढ़ेंगे प्रोजेक्टाइल मोशन को। Circular motion is a familiar case of motion that has special significance in daily life situation. तो सर्कुलर मोशन यानी ऐसे एक सर्किल के अंदर गोल गोल जो मोशन होता है, इसके बारे में तो आप जानते ही हो, और डेली लाइफ में भी आप सर्कुलर मोशन को ऑब्जर्व भी करते रहते हो। तो हम डिस्कस करेंगे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन डिटेल में। अब यहाँ पर हम इक्वेशंस को भी डेवलप करेंगे। तो जो इक्वेशन हम डेवलप करेंगे इस चैप्टर में for motion in a plane, यानी प्लेन के लिए जो इक्वेशन हम डेवलप करेंगे, जो डिराइव करेंगे, उसी को हम एक्सटेंड कर सकते हैं और बढ़ा सकते हैं to the case of 3 dimension. यानी हम डिटेल में पढ़ेंगे मोशन इन प्लेन और वहाँ से इक्वेशन डिराइव करेंगे, और आप देखोगे वही इक्वेशन में थोड़ा सा चेंज करके हम उसे 3D में किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। बस एक एक्सिस आपको बढ़ानी होती है और सारी चीज़ें वैसे ही रहती हैं। तो ये इंट्रोडक्शन वाला पार्ट हो गया। अब मेन टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, 4.2 स्केलर्स एंड vectors. ये क्या होते हैं? फिजिक्स के अंदर हम क्वांटिटीज़ को क्लासीफाई करते हैं स्केलर और वेक्टर, यानी कुछ क्वांटिटीज़ होंगी जिन्हें हम स्केलर कहते हैं और कुछ होंगी जिन्हें हम वेक्टर्स कहते हैं। Basically the difference is that direction is associated with vector but not with the scalar. तो बेसिक सा जो डिफरेंस है स्केलर और वेक्टर क्वांटिटीज़ के अंदर वो ये है कि स्केलर के पास डायरेक्शन नहीं होता लेकिन वेक्टर के पास डायरेक्शन होता है। तो स्केलर क्वांटिटी कौन सी है अगर आपसे पूछा जाए तो क्या बताओगे? Scalar quantity is a quantity with magnitude only, उसके पास अपना सिर्फ एक मैग्नीट्यूड होता है, कोई उसका डायरेक्शन नहीं होता। अब इसे स्पेसिफाई कैसे किया जाता है, कैसे आप शो करोगे, कैसे रिप्रेजेंट करोगे? Completely by a single number, एक नंबर आपको लिख देना पड़ेगा along with a proper unit, उसकी यूनिट लगानी पड़ेगी। एग्जाम्पल देखते हैं, the distance between 2 points. तो दो पॉइंट है आपके, मान लो ये ए हमारा है और ये बी है, इसके बीच की जो डिस्टेंस है वो कैसे बताओगे? जैसे मान लो इसके बीच की डिस्टेंस 3 मीटर है, तो आपने 3 लिखा यानी एक नंबर हो गया और यूनिट लगा दी मीटर। अब ये मीटर हो सकता है, सेंटीमीटर हो सकता है, किलोमीटर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है।
तो नंबर वाला पार्ट हो गया और यूनिट वाला पार्ट हो गया। जैसे मान लो 139 सेंटीमीटर, तो ये नंबर वाला 139 नंबर वाला पार्ट हो गया और सेंटीमीटर यूनिट वाला पार्ट हो गया। बस इसमें कोई डायरेक्शन नहीं होता। ये चीज़ आप पढ़ चुके हो, जो डिस्टेंस होता है डिस्टेंस के बाद कोई डायरेक्शन नहीं होता, डिस्प्लेसमेंट के पास डायरेक्शन होता है। इसीलिए हम पिछले वाले चैप्टर में प्लस माइनस यूज़ कर रहे थे। लेकिन डिस्टेंस क्या होता है, हमेशा पॉजिटिव होता है, क्योंकि वो सिर्फ पाथ लेंथ होती है, किस डायरेक्शन में गया उसके बारे में डिस्टेंस में बात नहीं होती। मास ऑफ ऑब्जेक्ट की बात कर लें, किसी भी ऑब्जेक्ट का जो मास होता है, जैसे हमने कहा 3 kg, तो बस इतना हो गया, काफ़ी है, 20 ग्राम। अब यहाँ पर कोई डायरेक्शन की बात नहीं होती। क्या आपने कहा भैया 3 किलो नॉर्थ में हमको आलू दे देना और वेस्ट में हमें प्याज दे देना, तो ऐसी चीज़ें तो हम नहीं बोलते, कोई डायरेक्शन की बात नहीं करते, सिंपल जितना वेट है वो बोलते हैं और यूनिट लगा देते हैं। इसी तरह टेम्परेचर की बात कर लें, किसी भी बॉडी का जो टेम्परेचर है उसके पास मैग्नीट्यूड होता है और मैग्नीट्यूड के अंदर क्या होता है, एक नंबर वाली वैल्यू होती है और यूनिट होता है, उसका कोई डायरेक्शन नहीं होता। क्या आपने कहा कि मुझे बहुत तेज़ बुखार था वेस्ट में, तो डायरेक्शन की बात नहीं होती। इसी तरह अगर हम टाइम की बात कर लें, कोई इवेंट हुआ, कोई चीज़ हुई किसी टाइम पे, तो वो जो टाइम होगा 10:05, उसका कोई डायरेक्शन नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें जो हमने देखी, डिस्टेंस हो गया, मास हो गया, टेम्परेचर हो गया, टाइम हो गया, ये सारी कौन सी हैं, स्केलर हैं, इनके पास मैग्नीट्यूड है और डायरेक्शन नहीं है। The rule for combining scalars are rule of ordinary algebra, यानी स्केलर क्वांटिटीज़ को जो हमको कंबाइन करना होता है, तो जो हम अलजेब्रा पढ़ते हैं वही वाला हमारा सिंपल यूज़ होता है। यानी जो स्केलर है हमारा उसको हम ऐड कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं और डिवाइड कर सकते हैं। जैसे कि ऑर्डिनरी नंबर्स होते हैं उसी तरह से हम कर सकते हैं। जैसे हम मास ले लेते हैं 3 kg और 2 kg, तो इसको कंबाइन करना है तो सिंपल क्या करोगे, जैसे ऐड करना है तो प्लस कर दो, आ जाएगा 5 kg। अब मान लो 5 kg है, इसके अंदर से हमने 4 kg minus कर दिया तो कितना बचेगा, 1 kg। यानी नंबर जैसे सिंपल माइनस करते हो ना, 5 - 4 = 1, उसी तरह यहाँ पर भी होगा। मल्टीप्लाई करना है तो वो भी हो जाएगा, जैसे मोशन की इक्वेशन आपने पढ़ी होगी ना, वहाँ टाइम का स्क्वायर होता है, s = ut plus half a t square, तो टाइम का स्क्वायर यानी टाइम को टाइम से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो मल्टीप्लाई भी हो जाता है। ठीक है, जैसे ऑर्डिनरी नंबर्स को हम ऐड, सब्ट्रैक्ट, मल्टीप्लाई, डिवाइड करते हैं, उसी तरीके से स्केलर क्वांटिटीज को भी हम कर सकते हैं। वहां पर कोई स्पेशल रूल पढ़ने की जरूरत नहीं है। Just as the ordinary numbers. तो यहाँ स्टार लगा है, स्टार का मतलब थोड़ा सा देख लेते हैं क्या दिया हुआ है यहाँ पर। Addition and subtraction of scalar make sense only for quantities with the same unit. तो स्केलर के अंदर भी एडिशन और सब्सट्रैक्शन उन्हीं क्वांटिटीज का हम कर सकते हैं जिनकी यूनिट सेम हो। जैसे 3 kg में हम 5 सेकेंड को जोड़ नहीं सकते, दोनों यूनिट अलग है, एक मास की यूनिट है, दूसरा टाइम की यूनिट है। तो जब हमें ऐड करना हो या सब्सट्रैक्ट करना हो तो दोनों यूनिट सेम होनी चाहिए, यानी kg में से kg को माइनस कर सकते हैं, kg kg को ऐड कर सकते हैं, टाइम को टाइम के साथ ऐड कर सकते हैं।
However you can multiply and divide scalars of different unit, लेकिन मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन अलग अलग यूनिट्स का कर सकते हो। जैसे मास को टाइम के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हो। जैसे इसी में हम देख लें कि 3 kg और 5 सेकेंड को मल्टीप्लाई करना हो तो सिंपल मल्टीप्लाई कर दोगे, 3 5 ज़ा 15 आ जाएगा kg second, इस तरह से आ सकता है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। अब एग्जाम्पल से इसको समझते हैं हम। जैसे मान लो हमको लेंथ और ब्रेथ दी हुई है रेक्टेंगल की, लेंथ दी है 1 मीटर और ब्रेथ दी हुई है 0.5 मीटर। तो इसका पेरीमीटर क्या होगा? अगर पेरीमीटर निकालना हो तो कैसे निकालोगे? उस रेक्टेंगल की जितनी भी लेंथ है, यानी दो लेंथ होगी, ये इस तरह से बनेगा, तो ये वाली दो लेंथ हो गई और ये हमारी दोनों ब्रेथ हो गई, तो दोनों को दो दो बार लिख के ऐड कर देंगे। तो sum of length of the four side, तो चारों साइड की जो लेंथ है 1 मीटर, 0.5 मीटर, फिर 1 मीटर और 0.5 मीटर, ठीक है। या फॉर्मूले में जिस तरह से लिखते हो 2L plus B, तो आपका आ जाएगा 3 मीटर। तो जो लेंथ थी साइड की वो क्या थी? स्केलर थी। तो स्केलर्स को जब आपस में ऐड करेंगे तो जो वैल्यू आएगी वो भी स्केलर होगी। तो पेरीमीटर हमको कैसे मिला? स्केलर क्वांटिटीज़ को ऐड करके, लेंथ और ब्रेथ को ऐड करके, तो पेरीमीटर भी हमारा स्केलर होगा। एक और एग्जाम्पल लेते हैं। हमको मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर दिया हुआ है किसी दिन का, तो मैक्सिमम टेम्परेचर कितना है? 35.6 डिग्री, मिनिमम टेम्परेचर कितना है? 24.6 डिग्री सेल्सियस, ये दिया हुआ है। यानी उस दिन के अंदर जो ज़्यादा ज़्यादा टेम्परेचर था वो कितना था पूरे दिन भर के अंदर? 35.6 डिग्री, और कम से कम जो टेम्परेचर था वो था 24.2 degree Celsius. Then the difference between the two temperature, तो दोनों टेम्परेचर के बीच का डिफरेंस अगर हमको निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे? बड़े वाले में से छोटे को माइनस कर दो, 35.6 माइनस 24.2, तो आपका आ जाएगा 11.4 डिग्री सेल्सियस। तो टेम्परेचर हमारा क्या था? स्केलर क्वांटिटी थी। डिफरेंस निकाला यानी सब्सट्रैक्शन किया, तो सब्सट्रैक्ट करके जो वैल्यू आएगी, जो डिफरेंस आएगा, यानी जो 11.4 डिग्री सेल्सियस आया है, ये भी कैसा होगा? स्केलर होगा। इसी तरीके से एक यूनिफॉर्म सॉलिड क्यूब ले लेते हैं एल्यूमिनियम का। यूनिफॉर्म सॉलिड क्यूब का मतलब क्या है? देखो, सॉलिड क्यूब का मतलब ऐसा क्यूब है जो कि पूरी तरह से भरा हुआ है, खोखला नहीं अंदर से। यूनिफॉर्म सॉलिड का मतलब ये है कि अब पूरी तरह से जो भरा हुआ क्यूब है, यानी पूरा एल्यूमिनियम का बना हुआ है, तो किसी भी पॉइंट पे, किसी भी हिस्से पे आप डेंसिटी को फाइंड आउट करोगे तो डेंसिटी की वैल्यू सेम रहेगी। तो इस क्यूब का आपको साइड की लेंथ दी हुई है और मास दिया हुआ है। अगर वॉल्यूम निकालना है तो कैसे निकालेंगे हम? 10 सेंटीमीटर हमको साइड दिया हुआ है, इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो आएगा 10 to the power -1 metre. Volume के लिए हम क्या करते हैं? क्यूब कर देते हैं जो साइड्स हमारी है। तो क्यूब करने का मतलब क्या है? जैसे ए क्यूब साइड का क्यूब होता है, तो इसे ऐसे भी तो लिख सकते हैं A multiply by A multiply by A।
तो इस तरह से करेंगे तो हमको वैल्यू मिल जाएगी 10⁻³ metre cube. और जो वॉल्यूम होता है वो भी स्केलर होता है, वॉल्यूम का कोई डायरेक्शन तो होता नहीं। तो साइड की जो लेंथ है वो हमारी स्केलर है, लेंथ का भी कोई डायरेक्शन नहीं होता। लेंथ को जो हम 3 बार मल्टीप्लाई कर रहे हैं, साइड को जब 3 बार मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हमें वॉल्यूम की वैल्यू मिल रही है, और वॉल्यूम भी क्या है, स्केलर है। इसका मतलब हमने स्केलर को स्केलर से मल्टीप्लाई किया तो जो क्वांटिटी हमको मिली वो भी स्केलर है। इसी तरीके से डेंसिटी की हम बात कर लें, डेंसिटी कैसे फाइंड आउट करेंगे? देखो density is equal to mass upon volume. Mass आपको दिया हुआ है 2.7 kg और वॉल्यूम आपने फाइंड आउट कर लिया है 10⁻³ metre cube. तो यहाँ से डेंसिटी की वैल्यू क्या आ जाएगी, 2.7 into 10³ kg पर मीटर क्यूब। और डेंसिटी भी क्या होती है, स्केलर होती है, डेंसिटी का भी कोई डायरेक्शन नहीं होता। तो ये सारे जो एग्जाम्पल थे, पेरीमीटर वाले, टेम्परेचर वाला, वॉल्यूम वाला, डेंसिटी वाला, इससे हमको क्या पता चलता है? इससे हमको ये पता चलता है अगर स्केलर को स्केलर के साथ ऐड करोगे तो स्केलर मिलेगा, स्केलर में से स्केलर को माइनस करोगे तो आपको स्केलर मिलेगा, एक स्केलर क्वांटिटी को दूसरे के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो स्केलर मिलेगा, अगर स्केलर को किसी स्केलर से डिवाइड कर दोगे तो भी आपको स्केलर मिलेगा। तो ये तो हो गई स्केलर की बात। वेक्टर क्वांटिटीज की बात करें, is the quantity that has a magnitude and a direction and obeys the triangle law of addition. तो वेक्टर में देखो तीन चीज़ें होती हैं, तीन चीज़ों का फॉलो करना ज़रूरी है। पहली चीज़ की वेक्टर के पास मैग्नीट्यूड होगा, दूसरी चीज़ ये कि वेक्टर के पास डायरेक्शन होगा, और तीसरी चीज़ ये it obeys vector law of addition, यानी वेक्टर को ऐड करने का एक अलग से नियम है, एक अलग से लॉ है जिसे हम वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन कहते हैं, उसको भी फॉलो करना ज़रूरी है। सिर्फ ऐसा नहीं कि मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन हो गया तो हमने कह दिया वेक्टर है, बल्कि वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन को भी वो फॉलो करे। अब वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन क्या होता है, देखो यहाँ पर दो लॉ आपके लिखे हुए हैं, एक ट्रायंगल लॉ ऑफ एडिशन और इसी से मिलता जुलता आपका होता है पैरेललोग्राम लॉ ऑफ एडिशन, और भी होता है पॉलीगॉन वाला होता है। यहाँ पर दो लिखा हुआ है तो अभी दो पे ही फोकस करो। अब जो वेक्टर है उसे हम कैसे स्पेसिफाई करते हैं, कैसे हम लिखेंगे, कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो उसमें देखो एक तो मैग्नीट्यूड होता है जो कि एक ऑब्वियसली एक नंबर होगा और नंबर के साथ उसकी यूनिट भी आती है, एंड it's direction. तो वेक्टर के अंदर आपको डायरेक्शन भी देखने को मिलेगा, यानी सिंपल आप मैग्नीट्यूड लिख के काम खत्म नहीं हो जाता। जैसे मान लो हमने फोर्स की बात की, 6 न्यूटन की फोर्स है, तो आप कहोगे किस डायरेक्शन में लग रही है, 6 न्यूटन की फोर्स कहाँ पर, किधर, उसका एक डायरेक्शन होगा कि फोर्स इधर लग रही है, कि फोर्स इधर लग रही है, कि ऊपर लग रही है, कि नीचे लग रही है, किधर लग रही है। 3 मीटर पर सेकेंड, तो 3 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी किस तरफ है, इस तरफ है, ऊपर की तरफ है, नीचे की तरफ है, किस डायरेक्शन में है। कुछ फिजिकल क्वांटिटीज जो कि वेक्टर से रिप्रेजेंट की जाती है वो आपका डिस्प्लेसमेंट हो गया, वेलोसिटी हो गया, एक्सेलरेशन हो गया, फोर्स हो गया, और इससे अलावा भी बहुत सी होती हैं। तो इन सब के पास क्या होगा, मैग्नीट्यूड होगा, डायरेक्शन होगा, और ये वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन को फॉलो करेंगे।
अब आप ही पूछ सकते हो वो कौन सी क्वांटिटी जिसके पास मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी है, लेकिन वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन को फॉलो नहीं करती। तो ऐसी क्वांटिटीज़ हैं जैसे आपका करंट हो गया, करंट का मैग्नीट्यूड होता है, उसकी कोई वैल्यू होती है, कितने एम्पियर का करंट है, और करंट का फ्लो एक डायरेक्शन में होता है, डायरेक्शन भी है, लेकिन वो vector law of addition follow नहीं करती। यानी वेक्टर वाला लॉ लगा के अगर करंट को ऐड करना चाहोगे तो वहाँ से आपको वैल्यूज़ नहीं मिलेंगी। तो वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन हम डिटेल में पढ़ेंगे। एक शॉर्ट में ऐसा समझ लो कि जैसे हमने देखा था ना, स्केलर में सिंपल ऐड कर दो तो आपका काम हो जाता है, वहाँ कोई डायरेक्शन की ज़रूरत है नहीं। यानी आपने सिंपल लिख दिया 3 kg और 2 kg, इसको ऐड करोगे तो कुछ भी कर लो 5 kg आएगा। अब 3 kg वाला जो पैकेट है वो नीचे हो या ऊपर हो या लेफ्ट हो राइट हो, उसकी पोजीशन से उसके डायरेक्शन से कोई मतलब नहीं, डायरेक्शन तो होता नहीं, लेकिन फिर भी आप कहो कि 3 kg वाला बैग ऊपर रखा है, 2 kg वाला नीचे रखा है, या 2 kg वाला ऊपर रखा है, 3 kg वाला नीचे रखा है, उसका आपका कोई मतलब नहीं। अगर इन दोनों को हमको कंबाइन करना है, ऐड करना है, तो 5 kg ही हमको आंसर मिलेगा। लेकिन अगर हम मोशन की बात कर लें, मोशन में अगर हम जैसे डिस्प्लेसमेंट की बात करें, किसी चीज़ का डिस्प्लेसमेंट हुआ तो जैसे मान लो ये ईस्ट डायरेक्शन के अंदर मोशन हुआ, कितना हुआ, आपने कह दिया 3 मीटर ईस्ट, यानी कोई ऑब्जेक्ट है वो इस पॉइंट से 3 मीटर ईस्ट की तरफ पहुंच गया। उसके बाद फिर उसने क्या किया, 2 मीटर और वो ईस्ट की तरफ गया, 2 मीटर ईस्ट, यानी उसी डायरेक्शन में जा रहा है, पहले 3 मीटर गया, 2 मीटर गया। अब मैं पूछूं कि टोटल डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, आप कहोगे सिंपल है, 3 + 2 कर दो, आ जाएगा 5 मीटर, और ईस्ट की तरफ जा रहा है तो इसका डायरेक्शन भी हमें मिल जाएगा ईस्ट। लेकिन अगर मान लो यहाँ से ये चल के कोई ऑब्जेक्ट 3 मीटर ईस्ट की तरफ गया, उसके बाद वो 2 मीटर वापस आ गया, तो 2 मीटर ईस्ट के अपोजिट क्या होता है आपका, वेस्ट होता है, 2 मीटर वेस्ट आ गया। अब मैं कहूँ इनको कंबाइन करो, डिस्प्लेसमेंट बताओ, तो आप क्या करोगे, 3 माइनस 2 करना पड़ेगा क्योंकि डायरेक्शन अपोजिट है, तो आपका आएगा 1 मीटर। और ये हमारा इनिशियल था और ये हमारा फाइनल था। इनिशियल से फाइनल किस डायरेक्शन में आएगा, वेस्ट में आएगा, तो आप कह दोगे कि ये वेस्ट, सॉरी ये इधर ईस्ट, ये होगा आपका ईस्ट, ऐसे डायरेक्शन होगा ना इसका। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे मान लो ये डिस्प्लेसमेंट हुआ, यहाँ पर थोड़ी सी वैल्यूज़ बदल लेते हैं, इसे हम ले लेते हैं 3 मीटर, 3 मीटर ईस्ट की तरफ किसी ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट हुआ, उसके बाद ये ठीक नॉर्थ की तरफ गया, कितना, 4 मीटर नॉर्थ की तरफ। अब मैं पूछूं डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, किस डायरेक्शन में हुआ, तो कैसे निकालोगे? ये इसकी इनिशियल पोजीशन है, ये फाइनल पोजीशन है। आप कहोगे डिस्प्लेसमेंट ये ऐसे हुआ इसका, इसको ए पॉइंट मान लें, इसको बी पॉइंट मान लें, तो ए से ये बी गया, ये डिस्प्लेसमेंट है। डिस्प्लेसमेंट हमारा क्या होता है, स्ट्रेट लाइन होता है, तो इसकी जो लेंथ होगी वो मैग्नीट्यूड दे देगा, और डायरेक्शन तो हमको दिख रहा है किधर जा रहा है, ऐसे जा रहा है इस डायरेक्शन में।
तो यहाँ सिंपल आपका 90 डिग्री बनेगा, पाइथागोरस थ्योरम आप लगा सकते हो। ए बी आपको निकालना है तो क्या होगा, अंडर रूट 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर, यानी 9 प्लस 16 25 हो जाएगा। 25 का रूट ले लोगे तो आपकी ए बी क्या आ जाएगा, 5 आ जाएगा। ठीक है, 5 मीटर का डिस्प्लेसमेंट, यानी ये जो वैल्यू है वो 5 मीटर है। अब डायरेक्शन निकालना है तो यहाँ एंगल के फॉर्म में डायरेक्शन लिख सकते हो कि मान लो ये थीटा है, थीटा की वैल्यू निकालोगे तो आप बता दोगे। तो थोड़ा सा हम डायरेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। उससे पहले ये देखो कि 3 मीटर चला, 4 मीटर और चला, तो सिंपल हमने ऐड नहीं कर दिया कि 3 प्लस 4 7 मीटर हो गया टोटल। तो यहाँ पर हमारा सिंपल अलजेब्रा वाला नहीं लगेगा कि सिंपल हमने 3 और 4 को ऐड कर लिया। यहाँ पर हमने देखेंगे कि इस डायरेक्शन में जा रहा है, फिर फाइनली वो कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, कितना एंगल बना, ये सारी चीज़ें देखी जाएंगी। तो हमारा देखो 5 मीटर आंसर आ रहा है और 3 और 4 को सिंपल ऐड करोगे तो 5 नहीं आएगा बल्कि 7 आएगा। तो वेक्टर क्वांटिटीज़ को जब ऐड करना होता है तो उसका अलग एक लॉ होता है, उसी के हिसाब से हम एडिशन करते हैं। अब थोड़ा सा डायरेक्शन का एक कॉन्सेप्ट हम समझ लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो प्लेन के अंदर अगर आपको डायरेक्शन बताना हो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ के फॉर्म में, तो आप कैसे बताओगे? जो सिंपल डायरेक्शन है वो तो बता सकते हो, नॉर्थ की तरफ जा रहा है, साउथ की तरफ जा रहा है, लेकिन प्रॉपर नॉर्थ की तरफ नहीं जा रहा हो, जैसे मान लो इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो ये कौन सा डायरेक्शन है? उसके लिए आपको 3 चीज़ें बतानी होंगी, कितना एंगल बनेगा, कहाँ से आप मेज़र कर रहे हो और वो डायरेक्शन किस तरफ है। नहीं समझ में आया? चलिए समझते हैं। ये हमारा नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। अब ये हमने एक वेक्टर बना दिया, ऐसे समझ लो एक लाइन हमने ऐसे बना दी और मैंने इसका डायरेक्शन पूछ लिया कि बताओ इसका डायरेक्शन क्या है, ये लाइन किस डायरेक्शन की तरफ पॉइंट कर रही है। तो पहली चीज़ मैंने क्या बताया था कि आपको देखना है कि एंगल आप कहाँ से मेज़र करोगे। जैसे मान लो ईस्ट से आपने मेज़र किया तो कुछ एंगल होगा इसका, let suppose 30 degree. इतनी इन्फॉर्मेशन से आप क्या बता सकते हो कि ईस्ट से वो 30 डिग्री पे है। तो दूसरा सवाल आपके सामने ये आएगा कि 30 डिग्री है लेकिन 30 डिग्री किस तरफ है? ऐसे भी तो हो सकता है, ये भी तो 30 डिग्री हो सकता है, ये भी देखो ईस्ट से हमारा 30 डिग्री पे है, तो फिर ये भी बताना पड़ेगा किस तरफ, ईस्ट से क्या नॉर्थ की तरफ एंगल है या फिर साउथ की तरफ है। ठीक है, तो समझ गया, एक एंगल हो गया, कहाँ से मेज़र कर रहे हैं और किस तरफ। तो ये जो हमारा वेक्टर है इसे हम लिख कर कैसे बताएंगे? जैसे मान लो ये वेलोसिटी वेक्टर था, ठीक है, 3 मीटर पर सेकेंड ये वेलोसिटी थी और वेलोसिटी का डायरेक्शन आपको एरो से दिखाया गया था, क्योंकि वेक्टर को देखो हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं ये भी साथ में समझ लो, वैसे डिटेल में आगे हम देखेंगे कि वेक्टर को जो हमें ड्रॉ करना होता है तो एरो से हम ड्रॉ करते हैं, एरो ड्रॉ करके शो करते हैं। एरो की जो लेंथ होती है वो मैग्नीट्यूड बताती है। मैं यहाँ लिख देता हूँ, लेंथ ऑफ एरो क्या है, मैग्नीट्यूड है, और एरो का जो डायरेक्शन है किस तरफ वो पॉइंट कर रही है, इस तरफ है कि इस तरफ है, एरो का जो हेड है वो किस तरफ जा रहा है, वो बताएगा उस वेक्टर का डायरेक्शन क्या है। यानी जैसे वेलोसिटी है तो वेलोसिटी किस तरफ, ऑब्जेक्ट किस तरफ मोशन कर रहा है। ये जो एरो हमको यहाँ दिख रही है इसका मतलब ऑब्जेक्ट इस तरफ मोशन कर रहा है। तो एरो का जो डायरेक्शन है वो उस वेक्टर का डायरेक्शन है। अब आप कहोगे लेंथ ऑफ एरो मैग्नीट्यूड बताती है। अब 3 मीटर पर सेकंड इसको कैसे ड्रॉ करोगे? लेंथ तो मीटर में, सेंटीमीटर इसमें होती है, मीटर पर सेकंड में तो कोई लेंथ नहीं होती। तो वेक्टर को जो हम ड्रॉ करते हैं तो कुछ यूनिट मान लेते हैं। जैसे हमने मान लिया कि 1 सेंटीमीटर इक्वल है 1 मीटर पर सेकेंड के। तो वेलोसिटी आपको 3 मीटर पर सेकेंड दी हुई है, इसका मतलब 3 मीटर पर सेकेंड किसके बराबर होगा? आप कहोगे 3 सेंटीमीटर। अब डायरेक्शन आपको बता दिया कि 3 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी से मोशन हो रहा है नॉर्थ डायरेक्शन में। तो आप वेक्टर को कैसे ड्रॉ करोगे? नॉर्थ की तरफ पॉइंट करते हुए एरो बनाओगे। इस एरो की जो लेंथ होगी वो कितनी होगी? 3 सेंटीमीटर। और साइड में आपने लिख के बता दिया कि 1 सेंटीमीटर इक्वल है 1 मीटर पर सेकेंड। तो स्केल से आदमी मेजर कर लेगा, देख लेगा जितना सेंटीमीटर है उतना ही मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी है, और डायरेक्शन तो उसको एरो से दिख ही रहा है। ठीक है, इस तरह से हमारा काम हो जाता है। तो ये तो हो गया वेक्टर। हम यहाँ पर एंगल की बात कर रहे थे, तो ये जो वेक्टर हमारे पास है 3 मीटर पर सेकेंड, 30 डिग्री, ये सारी चीज़ें दी, इस तरह से बना हुआ दिया हुआ है। तो आप लिखोगे कैसे? आप लिखोगे 3 मीटर पर सेकेंड। ये तो हो गया मैग्नीट्यूड। अब आती है डायरेक्शन की बात। तो अब लिखोगे आप एंगल, कितना एंगल है हमारा? 30 डिग्री। फिर आप बताओगे किस तरफ, 30 डिग्री किस तरफ जा रहा है वो। तो देख सकते हो नॉर्थ की तरफ है, तो आप लिखोगे 30 डिग्री नॉर्थ। कहाँ से मेजर कर रहे हो? नॉर्थ की तरफ, तो ऐसे भी जा सकता है ये, यानी आप कह रहे हो कि 30 डिग्री नॉर्थ, तो वेस्ट से भी हम नॉर्थ की तरफ जा सकते हैं, ईस्ट से भी नॉर्थ की तरफ जा सकते हैं। तो आपको ये बताना पड़ेगा कहाँ से आप मेजर कर रहे हो। 30 डिग्री नॉर्थ ऑफ ईस्ट, यानी ईस्ट से हम नॉर्थ की तरफ जाएंगे, 30 डिग्री हम जब चलेंगे तो वो वेक्टर हमको मिल जाएगा। ठीक है, समझ गए किस तरह से पढ़ना है। जहां से चलेंगे वो हमारा लास्ट में आएगा कि भैया हमको ईस्ट से चलना पड़ेगा, किधर चलना पड़ेगा, साउथ की तरफ चले या नॉर्थ की तरफ? तो कहोगे नॉर्थ की तरफ। कितना चले, कितना डिग्री चले? आप कहोगे 30 डिग्री। ईस्ट से हम 30 डिग्री नॉर्थ की तरफ चलेंगे तो ये वेक्टर हमें मिल जाएगा। एक और ड्रॉ कर लेते हैं। चलिए हमने ये ले लिया और ये एंगल हमको दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, लेट सपोज ये 60 डिग्री दिया हुआ है। तो इस वेक्टर पे आप कैसे पहुंचोगे? आप कहोगे कि हमें वेस्ट से चलना पड़ेगा, किधर चलेंगे? साउथ की तरफ। कितना डिग्री चलेंगे? 60 डिग्री। तो हमें वो वेक्टर मिल जाएगा। तो मान लो ये हमारा वेक्टर बी है, तो बी किधर है? आप कहोगे 60 डिग्री है। 60 डिग्री किस तरफ है? आप कहोगे साउथ की तरफ है। कहां से आप मेजर कर रहे हो, कहां से आप चल रहे हो? तो किधर से मेजर हमने करना शुरू किया? वेस्ट से। वेस्ट से हम साउथ की तरफ जाएंगे 60 डिग्री, तो वेक्टर मिल जाएगा साउथ ऑफ वेस्ट। ठीक है, इसी वेक्टर को हम दूसरी तरह लिख सकते थे। कैसे लिख सकते थे कि 60 डिग्री हमको दिया हुआ है तो ये कितना होगा, 30 डिग्री होगा। भाई वेस्ट और साउथ के बीच में 90 डिग्री बनेगा, 60 डिग्री हमको ये दिया हुआ है, इसका मतलब साउथ से इसका एंगल कितना बढ़ेगा, 30 डिग्री। तो अगर हम ये कहें कि हमें साउथ से 30 डिग्री किधर चलना पड़ेगा, वेस्ट की तरफ चलना पड़ेगा, तो हमें वो वेक्टर मिल जाएगा। तो बी वेक्टर क्या है, देखो उसी वेक्टर की पोजीशन है, बस दूसरी जगह से हम बता रहे हैं। बी से कितना चलना पड़ेगा आपको, आप कहोगे बी से तो हमको 30 डिग्री चलना पड़ेगा। किस तरफ चलना पड़ेगा, जिस तरफ चलना है उसकी बात पहले होगी कि भाई हम वेस्ट की तरफ जा रहे हैं, ऐसे जा रहे हैं वेस्ट की तरफ, 30 डिग्री वेस्ट। कहाँ से हमने चलना स्टार्ट किया है, ऑफ, देखो साउथ से हमने चलना स्टार्ट किया ना, साउथ से हम वेस्ट की तरफ गए हैं 30 डिग्री, तो हमको वेक्टर मिलेगा वेस्ट ऑफ साउथ। तो डायरेक्शन वाला कॉन्सेप्ट आप समझ गए कि अगर आपको बना के दिया हो तो कैसे लिखोगे, अगर लिखा हुआ है तो बनाओगे कैसे, उसको हम देख लेते हैं। इसको आप नोट डाउन करना चाहो, स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो। तो हम लिख देते हैं, पहले उस वेक्टर की कुछ वैल्यू बतानी पड़ेगी हमको, वेलोसिटी है या क्या है, या सिंपल आप उस वेक्टर का नाम लिख सकते हो। जैसे वेक्टर ए है तो वेक्टर ए किधर है, आप कहोगे 35 degree, 35 degree east of south, ठीक है। ये आपको क्वेश्चन दिया हुआ है। अब आप ड्रॉ करो, खुद से ट्राई करो, कैसे करोगे। देखो जैसे लिखा जाता है बनाने में उसका उल्टा हम चलेंगे, ठीक है। यानी सबसे पहले हम ये देखेंगे लास्ट में क्या लिखा है, ऑफ के बाद क्या लिखा है, साउथ, यानी हमें कहाँ से चलना है, साउथ से चलना है। साउथ से किधर चलना है, अब इधर देखो ईस्ट की तरफ चलना है, यानी साउथ से चलना है आपको ईस्ट की तरफ, तो आपको वो वेक्टर ए मिलेगा। कहाँ मिलेगा, 35 डिग्री पे मिलेगा। यानी इधर आप चले, कितना चले, 35 डिग्री, साउथ से आप ईस्ट की तरफ 35 डिग्री चले तो आपको वो वेक्टर मिल जाएगा। तो वो वेक्टर कैसा होगा, यहाँ होगा कहीं, ये वेक्टर ए है। एक और क्वेश्चन हम ले लेते हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, डाउट नहीं रहना चाहिए। एक दूसरा वेक्टर हमने बी ले लिया, B is 69 degree north of west, north of west. तो सबसे पहले लास्ट वाला देखो, यानी कहाँ चलना है, वेस्ट से चलना है, किधर चलना है, नॉर्थ की तरफ, यानी वेस्ट से भैया नॉर्थ की तरफ चलना है। कितना डिग्री बनाना है, 69 डिग्री। 69 डिग्री हम चलेंगे वेस्ट से नॉर्थ की तरफ, तो वो बी वाला वेक्टर हमको मिल जाएगा। तो बी वाला वेक्टर हम मान लेते हैं ये हमारा है, ठीक है, वेक्टर बी। तो हम वेस्ट से चलेंगे, किधर चलेंगे, नॉर्थ की तरफ, कितना डिग्री चलेंगे, 69 डिग्री, तो वो बी वेक्टर हमको मिल जाएगा, ठीक है। तो डायरेक्शन लिखा हुआ हो आप ड्रॉ कर सकते हो, ड्रॉ किया हो डायरेक्शन आप लिख सकते हो, दोनों चीज़ें आपने सीख ली, ठीक है।
To represent a vector we use bold face type in this book. अब वेक्टर को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ये तो हमने ड्रॉ कैसे करेंगे वो देख लिया, कितना एंगल और क्या है ये सारा चीज़ देख लिया। अगर हमको वेक्टर को लिखना है तो वो कैसे हम करेंगे, उसके लिए यहाँ पर इस बुक के अंदर अगर बोल्ड लेटर्स के अंदर कोई चीज़ लिखी हुई है इसका मतलब वो वेक्टर है। तो अगर हम बात कर लें वेलोसिटी वेक्टर की, तो वेलोसिटी वेक्टर को किस तरह से लिखा जाएगा, इस सिंबल के साथ, यानी एक तो सिंपल we हो गया। अगर बोल्ड लेटर्स के अंदर वी लिखा हुआ है इसका मतलब ये सिंपल वेलोसिटी नहीं है बल्कि वेलोसिटी वेक्टर है। इस वी के अंदर मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी है। Since bold face is difficult to produce when written by hand, अब हाथ से लिखना हो तो आप कैसे बोल्ड लिखोगे, जैसे सिंपल आपको वी लिखना है तो ऐसे लिख दिए। अब मान लो ऐसे रंगना पड़ेगा आपको, ऐसे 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 गंदा करना पड़ेगा, तो उससे बचने के लिए एक और तरीका बता दिया कि भाई आप क्या करो, रंगा वंगा ना करो, ऐसे ही जैसे लिखते हो वैसे लिख दो, बस सर के ऊपर उसके एरो लगा दो लेफ्ट से राइट की तरफ, ठीक है, तो भी वो वेक्टर ही माना जाएगा। और लिखने में तो हम ऐसे ही लिखते ही हैं, कौन उसको वहाँ बोल्ड करेगा, रंगेगा। तो बुक में भले ही आपको बोल्ड लेटर्स मिल जाए क्योंकि वहाँ पर सिंपल सेलेक्ट कर लिया आपने और टाइप कर दिया। यहाँ पर जितना भी हम लिखेंगे, और यहाँ पर मैं भी जितना जब भी लिखूंगा तो इसी तरह से एरो लगा कर ही लिखूंगा। तो किस तरह से प्रेजेंट होता है, by an arrow place over the letter. तो जो भी लेटर है वेक्टर जिससे भी आप डिनोट कर रहे हो, जैसे वी से डिनोट कर रहे हो ना, तो वी के ऊपर एरो लगा दो। तो दोनों ही, चाहे बोल्ड लेटर में वी लिखा हो या वी के ऊपर एरो लगी हो, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, velocity vector. The magnitude of vector is often called its absolute value. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको दे दिया वेक्टर और उसे कहा कि फाइंड the absolute value. अब आप सोच रहे हो क्या है एब्सोल्यूट वैल्यू, तो एब्सोल्यूट वैल्यू कह दे या मैग्नीट्यूड कह दे, बात एक ही है। कैसे इंडिकेट होगा, इस तरह से मॉड के अंदर दो लाइन जो दोनों तरफ खींची हुई, इसका मतलब मॉड होता है। तो यहाँ देखो अंदर बोल्ड लेटर्स में लिखा है, यानी वेक्टर की बात कर रहा है, तो मॉड लगा हुआ है, इसका मतलब यहाँ पर वेलोसिटी वेक्टर की बात नहीं हो रही है, सिर्फ उसके मैग्नीट्यूड की बात हो रही है। इसीलिए सिंपल इसको हम वी लिख सकते हैं। इसके ऊपर एरो लगाने की जरूरत नहीं है, इसको बोल्ड लेटर से लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बोल्ड लेटर का मतलब ये है कि मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों ही है। अब इस चीज़ को थोड़ा सा और क्लियर कर लेते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। वेलोसिटी वेक्टर की हम बात कर लें, ऐसे आपको लिखा हुआ ये एरो लगा हुआ है, तो आप कैसे लिखोगे, जैसे हमको कह दिया कि कोई ऑब्जेक्ट मोशन कर रहा है 3 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी से नॉर्थ की तरफ, ठीक है, तो आप यहाँ लिखोगे 3 मीटर पर सेकेंड नॉर्थ, ठीक है, या जो अभी हमने ड्रॉ करके देखा था उस तरह से भी दिया जा सकता है, 3 मीटर पर सेकेंड। हमसे कह दिया कि 3 metre per second east of south motion हो रहा है, तो वो डायरेक्शन लिखोगे। ये तो आपका मैग्नीट्यूड वाला पार्ट हो गया। डायरेक्शन क्या है, ईस्ट ऑफ साउथ। तो वी के ऊपर एरो लिखी हुई है, इसका मतलब मैग्नीट्यूड भी लिखना है, डायरेक्शन भी लिखना है।
अगर सिंपल we लिखा हुआ है या अगर आपको लिखा हुआ है मॉड के अंदर दो लाइन खींची उसके अंदर वेक्टर को लगा दिया, यानी वेक्टर को बंद कर दिया, उससे डायरेक्शन को छीन लिया, उसको डिब्बे में बंद कर दिया, तो इसके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड रहेगा। अब आपसे कह दिया कि 3 metre per second north motion हो रहा है और आप सिंपल we की वैल्यू बताओ या मॉड ऑफ vector v बताओ। अब यहां भूले से भी आप डायरेक्शन ना बताना, नहीं तो पाप हो जाएगा। क्या लिखोगे? 3 मीटर पर सेकेंड, बस कहानी खत्म। ये मैग्नीट्यूड आप बता रहे हो। एक और एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, जैसे मान लो कोई फोर्स एक्ट कर रही है, आपको क्वेश्चन में दिया है 15 न्यूटन की फोर्स लग रही है एक्टिंग इन डाउनवर्ड डायरेक्शन। आपको फाइंड करना है पहला वेक्टर एफ। इसे कैसे पढ़ोगे? वेक्टर एफ, या कह सकते हो फोर्स वेक्टर। तो वेक्टर है, इसका मतलब आपको पूरी चीज लिखनी पड़ेगी। तो फर्स्ट वाले पार्ट में आप लिखोगे F is 15 newton downward. दूसरा पार्ट, ये वेक्टर है, इस बेचारे को डिब्बे में बंद कर दिया, इसको इधर उधर जाने नहीं दे रहा है, डायरेक्शन इसका हो नहीं पाया, इससे इसका डायरेक्शन छीन लिया गया, तो आप क्या लिखोगे? सिंपल 5 न्यूटन। आप डायरेक्शन बताने की जरूरत नहीं, डाउनवर्ड अपवर्ड किधर जा रहा है कुछ नहीं मतलब। तीसरे वाले की बात कर ले, सिंपल हमको F दिया है, और ये चीज़ देखो मैंने बताई है, यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि अगर वेक्टर लगा हो उसके ऊपर वेक्टर लिख के उसके दोनों तरफ मॉड लगा दिया या सिंपल सिंबल लिख दिया तो बात एक ही है। यानी F लिखा है तो सिंपल आप वैल्यू बता दो, डायरेक्शन की जरूरत नहीं है, तो आप लिखोगे 15 न्यूटन। ठीक है, I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा कि अगर सिंबल लिखा हुआ है बोल्ड लेटर में, और बोल्ड लेटर में आपको सिर्फ बुक में ही मिलेगा, नहीं तो दूसरा तरीका लिखने का क्या है कि सिंबल लिखा जाता है और उसके ऊपर एरो लगा दी जाती है, तो वो वेक्टर है, यानी मैग्नीट्यूड भी लिखो डायरेक्शन भी लिखो। अगर उसको मॉड लगा के बंद कर दिया, दोनों तरफ लाइन खींच दी जिसे मॉड कहते हैं, तो उस केस में उसका डायरेक्शन हटा दो, बस मैग्नीट्यूड लिख दो यूनिट के साथ, यूनिट ना खा जाना। और सिंपल आपको सिंबल लिखा हुआ है, ना ही वो बोल्ड लेटर में लिखा है, ना ही उसके ऊपर एरो है, तो वहां पर भी हम सिर्फ मैग्नीट्यूड की वैल्यू लिखेंगे यूनिट के साथ। भूख लगी हो तो भी यूनिट को नहीं खाना है, नहीं टीचर आपका नंबर खा जाएगा। Thus a vector is represented by bold faces, तो वेक्टर को बोल्ड फेसेस से रिप्रेजेंट किया जाता है सिर्फ बुक में, अदरवाइज एरो लगाकर, जैसे ए हो गया, capital A, small a, P Q R X Y, इस तरह से, ठीक है। With respective magnitude denoted by light faces, तो बोल्ड लेटर में लिखा है तो वेक्टर की बात कर रहा है, लाइट में लिखा हुआ है capital A small a P Q R X Y कुछ भी लिखा हुआ है, तो इसका मतलब सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात हो रही है। तो यहाँ ये चीज़ें आप समझ गए होंगे, स्केलर क्या होता है, वेक्टर क्या होता है। स्केलर में एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन करते हैं तो हमको क्या मिलता है, स्केलर ही मिलता है। वेक्टर में हम सिंपल ऐड नहीं कर सकते क्योंकि डायरेक्शन इंपॉर्टेंट होता है। जैसे मैंने आपको करके दिखाया था कि कोई ऑब्जेक्ट ईस्ट की तरफ जा रहा है और फिर वो नॉर्थ की तरफ चला गया, 3 मीटर ईस्ट की तरफ और 4 मीटर नॉर्थ की तरफ, तो कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, सिंपल आप ऐड नहीं कर सकते, बल्कि क्योंकि डायरेक्शन इसका बदल जाएगा, यहाँ पर कुछ थीटा होगा, उसकी वैल्यू चाहिए होगी, उसकी पूरी लेंथ हमें देखनी पड़ेगी।
स्टार्टिंग से फाइनल के बीच की कितनी दूरी है, स्ट्रेट लाइन। तो स्केलर के पास सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, वेक्टर के पास मैग्नीट्यूड भी होता है, डायरेक्शन भी होता है, और वो वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन को फॉलो करते हैं। दो लॉज जो यहाँ पर लिखे हुए हैं वो आपके ट्रायंगल लॉ ऑफ एडिशन है, दूसरा पैरेललोग्राम लॉ ऑफ एडिशन है। वेक्टर को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं ये हमने देख लिया कि बोल्ड लेटर में लिखा हो या सिंबल के ऊपर एरो लगा हो तो वेक्टर कहलाएगा। अगर मॉड लगा दिया, दो लाइन इस तरह से खींच दी उस वेक्टर को लिख के, जैसे एफ है उसके ऊपर एरो लगाया, ये फोर्स वेक्टर है, मॉड लगा दिया तो सिर्फ मैग्नीट्यूड लिख दो। I hope आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। ये डायरेक्शन वाले क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि डायरेक्शन वगैरह गलती हो जाती है, अच्छे से प्रैक्टिस रहेगी, आगे इसका यूज़ आएगा। तो आज के लिए बस यहीं तक रखते हैं। जो भी वीडियोज़ है आप प्लेलिस्ट विजिट करके देख सकते हो, चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। उसके बगल में एक बेल का आइकन होगा, उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देंगे तो जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you.